जब खाना हो कुछ मज़ेदार और बनाना हो आसान, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। बच्चों को बहुत पसंद आएगी, साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए झटपट से ये रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस टिकिया को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पोहा ले लिया है। ये बहुत ही पतला पोहा है, तो यहाँ पर मैंने 1 कप लिया है। आप देख सकते हैं एक मोटा भी आता है और एक पतला होता है, तो हम पतले पोहे का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले पोहे को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसमें डालते हैं पानी। पानी से ये जो डस्ट होता है पोहा में वो निकल जाएगा। इन्हें हल्के से हम वॉश कर लेते हैं और इसका पानी हम गिरा देंगे। वॉश करने के बाद हम इन्हें स्ट्रेन कर लेंगे। जो पोहे में डस्ट है वो निकल गया है और पोहा हमारा थोड़ा सा भीग गया है, तो हम इन्हें भिगोकर ऐसे ही रखेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे ये पोहा हमारा सॉफ्ट हो गया है, तो हम इन्हें बॉल में ट्रांसफ़र करेंगे। मैं इसमें मिला रही हूँ 2 उबले हुए आलू। आलूओं को हमें पहले से बॉईल करके रख लेना है, उसके बाद ही हम ये प्रोसीजर करेंगे। आलूओं को मैश कर लेते हैं पोहे में। आप चाहे तो मैशर से भी इन्हें मैश कर सकते हैं। इन्हें अच्छे से एकदम मिक्स कर लेना है। मैश करने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बारीक कटी हुई प्याज, एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, टेस्ट एंड फ्लेवर के लिए 7 से 8 हरी मिर्च का पेस्ट हम इसमें मिलाएंगे। चटपटा स्पाइसी है तो मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा करें। मैं इसमें मिला रही हूँ धनिया पाउडर 1 टीस्पून। हल्का सा फ्लेवर आने के लिए मैं इसमें नमक मिला रही हूँ। नमक अपने जायके के हिसाब से मिलाइएगा। चिली फ्लेक्स 1 टीस्पून हम इसमें मिलाएंगे। तीखे की जो बाइट आती है वो बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून, काला नमक हाफ टी स्पून हम इसमें मिलाएंगे। यहाँ पर मैंने क्रश किया हुआ पीनट, सेंग मूंगफली भी बोलते हैं जिन्हें, वो मैंने इसमें ऐड किया है। पीनट को हम हल्का सा क्रश करके डालेंगे। फ्लेवर आने के लिए हम इसमें 1 टीस्पून शक्कर का इस्तेमाल करेंगे, इसमें डालेंगे ताकि खट्टा मीठा टेस्ट आए। मैं इसमें मिला रही हूँ पाव भाजी मसाला 1 टीस्पून। पाव भाजी मसाले का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है, खाने में बहुत टेस्टी भी होता है। चॉप की हुई हरी धनिया मैं इसमें मिला रही हूँ हाफ कप।
इन सबको मिलाने के बाद हम इन्हें अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारा फ्लेवर एक साथ हो जाए। यहाँ पर देखिए मैंने एक डो की तरह इन्हें तैयार कर लिया है। हाथों पे हल्का सा तेल ग्रीस करेंगे, लगा लेंगे। उसके बाद हम टिक्कियाँ बनाना शुरू करते हैं। हल्के हाथों से हम इन्हें राउंड शेप में बनाएंगे और टिक्किया का एक शेप दे देंगे। इस तरीके से हमें सभी को बनाकर रख लेना है। आप चाहें तो इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं, जब ज़रूरत हो तब आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें एकदम डीप फ्राई नहीं करना है, हल्के तेल में हमें इन्हें फ्राई करना है। यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इन टिक्कियों को हम फ्राई कर लेते हैं। एक साइड अच्छा कलर आ जाए तो हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। गोल्डन कलर आने पर हम इन्हें तेल से निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमारी जो टिक्किया है वो बिल्कुल तैयार है। चाहे तो इन्हें सुबह नाश्ते में या फिर बच्चों को लंच टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।